आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा हम उसमें सीखेंगे Image slider. तो आप देख सकते हो मैं किसी इमेज पे क्लिक करता हूँ, देन सडनली उसकी विड्थ इंक्रीज हो जाती है, बाकी सबको डिक्रीज करके साथ के साथ जो उसका मैसेज है वो ऊपर और नीचे से ट्रांजिशन के साथ आता है, जैसे give take and receive. And then मैं ऐसी इमेज के संग करूँ तो यहाँ experience it today and then ये फॉक्स के संग फॉक्स वाली भी सेम साइज लेने लग जाएगी। तो इस वीडियो का मोटिव
और हमारी पार्टी हो रही है।
क्या रहेगा कि मैं आपको JavaScript के थ्रू आपको ऐसी चीज़ें एक्सपीरियंस करवाऊं कि आप JavaScript में कॉन्फिडेंट हो। साथ के साथ source code डिस्क्रिप्शन में जो भी मैं चीज़ें मटेरियल यूज़ करूंगा इस वीडियो के लिए, ज़्यादातर इस वीडियो में तो CSS ही है, थोड़ी बहुत JavaScript है एंड सीधा अब इसे हम कोड करने चलेंगे।
Bye bye, tata, good bye, गया।
ये बढ़िया था गुरु।
आप यहाँ देख सकते हो मैंने बेसिक सिंटैक्स लिखा है html डॉक्यूमेंट का एंड देन इसके बाद मैंने टाइटल दिया है Image slider, जो कि आज की वीडियो का आज हमारा टॉपिक रहने वाला है। देन इसके बाद मैंने इंपोर्ट करवाया है अपना Google fonts. जो आपको नहीं पता कि Google fonts है क्या, तो आप ब्राउज़र में आओ और यहाँ पर लिखो Google fonts. जैसे ही आप पहली वेबसाइट पर विजिट करोगे fonts dot Google font dot com, तो इस पर आप कोई सी भी राइटिंग पे क्लिक करो जो आपको पसंद आए। देन इसके बाद यहाँ पर आएगा एक ऐड स्टाइल का, ऐड स्टाइल रिमूव स्टाइल। जब आप ऐड करोगे देन यहाँ पर आप सीधा इसे लिंक करवा सकते हो अपने मार्कअप में एंड देन साथ के साथ इंपोर्ट करवा सकते हो। अब सीधा इस पे बात करते हैं जो हम जहाँ से स्टार्ट करेंगे, जो हमारी स्टार्टिंग लाइन होगी हमारी प्रोजेक्ट की। तो आप इसका देख पाओ जो मैंने अभी लिखा हुआ है, source code डिस्क्रिप्शन में पहले ही बता के चलते हुए आ रहा हूँ। यहाँ पर मेरे पास टोटल फाइव पैनल्स हैं, फाइव इमेज, जिसके अंदर मैंने थॉट्स या फिर आप कह सकते हैं कुछ बातें कही हैं तीन वर्ड्स की हर एक पैनल में। तो बॉडी के अंदर मैंने ये सारे पैनल रखे हैं डिव ऑफ क्लास पैनल्स के अंदर, जिसके अंदर मैं एक पैनल को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ div of class panel and panel one, है ना, ऐसी two and three and so on. जिसके अंदर मैंने मैसेज रखा है पैराग्राफ टैग यूज़ करके, जैसे हे लेट्स डांस एंड ये। अब आगे बात करते हैं सीधा स्टाइलिंग पे। तो आप देख सकते हो स्टाइलिंग बहुत बेसिक रखी है, क्लिक करने पे कोई भी इवेंट फायर नहीं हो रहा और आउटपुट हमारा कुछ ऐसा होना चाहिए। तो अभी क्लिक करके बस ऐसे ही, अब यहाँ देखो स्टाइलिंग में html डॉक्यूमेंट है, इसमें बॉक्स साइजिंग मतलब जितनी भी आपकी विड्थ हो और हाइट हो, पैडिंग देने पे वो चीज़ें इंक्रीज़ ना डिक्रीज़ करेंगे, तो इसलिए बॉक्स साइजिंग प्रॉपर्टी आपको पता होनी चाहिए। नहीं पता तो जस्ट आप होवर करो, एमडी रेफरेंस पे जाओ तो आपको उस प्रॉपर्टी के बारे में ज़्यादा जानने को मिलेगा। अभी इसे कट करते हैं सीधा, यहाँ पर डॉक्यूमेंट्री पढ़ सकते हो। बैकग्राउंड दिया है मैंने येलो, देन फॉन्ट फैमिली जो इंपोर्ट करवाई थी Google फॉन्ट से, फॉन्ट साइज़ रखा है मैंने ट्वेंटी पिक्सल, जितना भी मतलब अक्सर कितना बड़ा हो। फॉन्ट साइज वेट रखा है टू हंड्रेड जो कि लाइट है, मतलब हल्की राइटिंग। बॉडी में सबसे पहले रखा है मैंने margin and padding zero, means बाहर से खिसकाव ज़ीरो और अंदर से खिसकाव ज़ीरो। देन ये मेरा जो यूनिवर्सल सेलेक्टर है and then before and after, इसके अंदर मैंने बॉक्स साइजिंग प्रॉपर्टी इनहेरिट करवाई है अपने html डॉक्यूमेंट वाले टैग से।
देन सबसे पहले पैनल्स की बात करते हैं, जिसके अंदर हमारी सब चीज़ें कंटेन है। उसमें मैंने हाइट दे दी है minimum height 100 V H, means इतनी हाइट तो आप लो ही लो। देन इसके बाद मैंने ओवरफ्लो हिडन का है कि आप इससे ज़्यादा हाइट नहीं ले सकते। अभी तो जो हमारा पैनल है वो है हॉरिजॉन्टली, मैं चाहता हूँ इस चीज़ को वर्टिकली अलाइन करना, तो उसके लिए कैसे करें, है ना। तो आप क्या करो, यहाँ पर आओ एंड देन पैनल में मैं यहाँ पर प्रॉपर्टी होती है डिस्प्ले विल बी फ्लैक्स, जो आप फैमिलियर नहीं हो डिस्प्ले फ्लैक्स से, तो इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो दे रखी है कि आप फ्लैक्स प्रॉपर्टी कैसे यूज़ कर सकते हो, 20 मिनट में आप पूरा सीख जाओगे। तो अभी देखो कैसे है, बट मैं चाहता हूँ कि ये जो पर्टिकुलर पैनल है ये इवन स्पेस ले, मीन्स हर एक बराबर स्पेस ले, और ये जो बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है ये ना दिखाई दे। तो इसके लिए जो हमारा ये पर्टिकुलर पैनल है इसके अंदर मैंने पहले से कुछ स्टाइलिंग कर रखी है, आप देख लेना। फ्लेक्स विल बी 1 होगा क्या कि अब सब इवन स्पेस ले लेंगे। अब सीधा आगे बात करते हैं, इसमें मैंने इंपोर्ट करवाई है अनस्प्लैश से, है ना, इमेजेस, एंड देन मैंने पैनल के अंदर जितनी भी हमारी यूनिवर्सल मतलब जितने भी टैग हैं इनके अंदर मैं दे देता हूँ border will be 2 pixel solid red. तो होगा क्या कि एक बॉर्डर आ जाएगा रेड कलर का, आप देख पाओगे। देन पैनल में ही हम स्टाइलिंग कर रहे हैं, इसमें मैं प्रॉपर्टी देता हूँ डिस्प्ले विल बी फ्लैक्स। तो डिस्प्ले ये अगेन क्यों एरर दिखा रहा है, कोई नहीं, display will be flex and then align item will be center, justify content will be center. तो आप पूछोगे यार ये तीन प्रॉपर्टीज़ क्यों लिखी, तो इससे क्या होता है कि जो भी हमारे पर्टिकुलर पैनल के अंदर जो भी लिखा था वो सेंटर लाने के लिए ये तीन प्रॉपर्टीज़ होती हैं। बट बाय डिफ़ॉल्ट जो फ्लैक्स है वो डायरेक्शन होता है फ्लो, तो uh, मतलब रो होता है, तो मैं चाहता हूँ इसे कॉलम, तो यहाँ पर लिखो C O L U M column. तो होगा क्या कि ये उस डिज़ायर्ड उसमें आ जाएंगे जो हमारा ऐसा चाहिए था। अब आगे बात करते हैं, मैं चाहता हूँ कि जो ये पैराग्राफ टैग है, तीनों ही तो एक पैराग्राफ टैग है, ये इवन स्पेस ले लें इस एक पर्टिकुलर पैनल के अंदर। तो इसके लिए हम अगेन क्या करेंगे, यहाँ पर आएंगे, जो हमारा ये देखो पैनल के अंदर जितने भी पैराग्राफ है, मतलब तीनों पैराग्राफ है, इसमें मैं फ्लैक्स दे देता हूँ वन। तो होगा क्या कि ये इवन स्पेस ले लेंगे। देन इसके बाद मैं चाहता हूँ कि जो इनके अंदर का कंटेंट है वो सेंटर हो, तो इसके लिए मैंने जो प्रॉपर्टीज़ यहाँ दी थी display flex align item center, इस चीज़ को कॉपी किया अगेन एंड देन जस्ट मैंने यहाँ पर अपने पैराग्राफ टैब में पेस्ट कर दिया। तो होगा क्या कि ये चीज़ सेंटर आ चुकी है। अब बॉर्डर को इरेज कर देते हैं। देन मैं चाहता हूँ कि जब मैं पैनल पे डॉट ओपन करके मैं एक क्लास ऐड करूँ तो इसका फॉन्ट साइज हो जाए 40 पिक्सल एंड साथ के साथ फ्लैक्स हो जाए 5। तो इसका मतलब क्या है कि जब मैं ए, देखो अभी आपको पता चलेगा, जब आप इस पर क्लिक करो, इंस्पेक्ट करो मतलब, एंड देन एलिमेंट्स में आपका जो ये पर्टिकुलर, मैं पर्टिकुलर वन पे सेलेक्ट करता हूँ एंड देन इसमें क्लास में एक ओपन ऐड कर देता हूँ, ओपन एंड देन एंटर करोगे तो होगा क्या कि इसकी विड्थ इंक्रीज हो चुकी है पाँच गुना जो उसके अदर एलिमेंट्स हैं। तो ये ही इसका मतलब है। जैसे आप ओपन को रिमूव करोगे तो ये अगेन उतनी ही साइज़ में आ गया ओरिजिनल में, और ऐड करते ही ये ऐसे ही। तो इसे हम टूगल करवाएंगे with the help of JavaScript. अब आगे बात करते हैं, अभी के लिए तो मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो वो बाय डिफ़ॉल्ट में आ जाएगा। यहाँ पर जो मेरे ये यूनिवर्सल है, मीन्स मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर इस चीज़ को कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट किया, यहाँ पर मैंने कहा कि फर्स्ट चाइल्ड, जैसे आप फर्स्ट चाइल्ड कहोगे इसके अंदर मैं कुछ प्रॉपर्टीज़ देता हूँ। Transform will be translate Y axis minus hundred percent है, जो आपको पता है तो वेल एंड गुड, बट आपको मैं बता दूंगा। तो जो ऊपर वाले वर्ड्स थे वो ओवरफ्लो कर गए हमारे कंटेंट का, है ना। तो इस चीज़ को डबल किया, डबल करने के बाद ये हो जाएगा हमारा लास्ट चाइल्ड एंड then ये हो जाएगा हंड्रेड परसेंट आए। तो नीचे वाले भी वर्ड्स हमारे नीचे चले गए, बस बीच वाले वर्ड बचे हैं। अब मैं यहाँ पर इसे डबल करता हूँ एंड देन यहाँ पर मैं जैसे मैंने ओपन क्लास ऐड करी थी यहाँ पर पैनल में, वैसे ही मैं यहाँ पर एक क्लास ऐड करूँगा ओपन एक्टिव। तो यहाँ पर लिखा मैंने डॉट ओपन एंड देन यहाँ लिखा एक्टिव। जैसे ही आप ये करोगे एंड देन इसे मैंने ज़ीरो रखा और इसको भी मैंने ज़ीरो रखा, तो होगा क्या कि जब जब ये ओपन एक्टिव वाली क्लास आएगी इसके अंदर, मतलब किसी पर्टिकुलर एलिमेंट में हम टूगल करवाएंगे JavaScript से, तो होगा क्या कि उसकी जो वर्ड्स हैं वो ऊपर नीचे से ट्रांजिशन के साथ आएंगे। तो यहाँ देखो स्पेस दिया ये, तो होगा एंटर किया तो आप देखो कि जो उसका वर्ड है वो ऊपर की साइड से आया है ना। देन इसके बाद आप इसमें एक क्लास और ऐड कर दो ओपन जो हमारी पहले थी, तो इसका साइज एंड ये, तो देखो कैसे एनिमेशन के साथ आएगा। जैसे कि अभी के लिए तो इसे मैं रिमूव कर देता हूँ जितनी भी मेरी एक्टिव है। अब देखो पहले तो मैं चाहता हूँ कि ओपन क्लास लगेगी, देन उसके बाद एंटर किया तो आप देखो कि साइज़ इंक्रीज हो चुका है। देन उसके बाद मेरा ट्रांजिशन हो किस चीज़ का, जो मेरा टेक्स्ट था, है ना, तो उस चीज़ के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक ओपन एक्टिव जोड़ूंगा जो कि मैंने पेस्ट कर यहाँ पर सीधा कर देता हूँ एंड एंटर। तो आप देखो कि वर्ड्स ऐसा है, तो ये देखो लिटरल ट्रांजिशन के साथ वो कैसा दिखाई देगा। जैसे आपने ये किया, डिक्रीज़ किया, पहले तो इसकी विड्थ इंक्रीज़ होगी, देन उसके बाद मेरा कंटेंट आएगा। तो इसे हम टूगल करवाएंगे with the help of JavaScript. I hope आपको ये पॉइंट गया हो, थोड़ा बहुत भी समझ में आया हो। तो अब इसे सीधा करते हैं स्क्रिप्ट की मदद से। तो इसे मैं पहले इधर कर देता हूँ। देन पहले देखते हैं कि हमारा जो कंटेंट है वो काम कर भी रहा है नहीं कर रहा। तो hi my name is Khan, तो जस्ट मैंने ऐसे एक मैसेज प्रिंट करवाया कि वेदर कि हमारा कंसोल काम कर भी रहा है या नहीं कर रहा। तो यहाँ पर मैं कंसोल में आया, सॉरी कंसोल, सॉरी <laughs> कंसोल, अरे कंसोल है ना। तो यहाँ पर hi my name is Khan आ रहा है, तो मीन्स कंसोल बराबर काम कर रहा है। आगे बात है, मैं एक कॉन्स्ट करके वेरिएबल create करता हूँ जिसमें मैं लिखता हूँ panels equal to document dot query selector all, जिसके अंदर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ अपनी पैनल क्लास। तो पैनल क्लास हर उसमें कॉमन थी, तो अब मैं वो वैल्यू प्रिंट करवा लेता हूँ जो मेरे पैनल्स में है, है ना। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, कि सी लॉग पैनल्स, आप ये करोगे तो यहाँ पर एक नोड लिस्ट आई है। नोड लिस्ट और एरे में क्या अंतर रहता है, देखो ये one two three four five and particular select हो चुके हैं। नोड लिस्ट और एरे में क्या अंतर रहता है, तो नोड लिस्ट में कुछ ही ऑपरेशन होते हैं जो इस पर हम परफॉर्म कर सकते हैं, जिसमें से एक फॉर ईच है, है ना। तो एरे में क्या रहता है कि आप ध्यान से समझना, एरे में बहुत सारे ऑपरेशन रहते हैं उसे डील करने की, बट नोड लिस्ट में नहीं रहते, है ना। तो अभी के लिए इसे कमेंट करते हैं। जो हमारा काम है वो है panels dot for each, means हर एक एलिमेंट पे लूप चलेगा, जिसमें मैं एक फंक्शन को कॉल करता हूँ। फंक्शन इनपुट में लेगा पैनल, मतलब एक पर्टिकुलर पैनल को, जिसके अंदर मैं सी लॉक कर देता हूँ पैनल को। तो होगा क्या कि जितने भी मेरे पैनल हैं वो सब प्रिंट हो जाएंगे, तो आप देख सकते हो। बट मैं क्या चाहता हूँ कि मैं जब क्लिक करूँ किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को तो वो ही प्रिंट हो, तो उसको कैसे करेंगे? तो जस्ट आपको करना क्या है, इसे कमेंट करना है। कमेंट करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है panel dot add event listener, कि जब जब मेरे पे कोई क्लिक करे देन एक फंक्शन चलना चाहिए जिसमें मैं कह रहा हूँ सेट ओपन क्लास, है ना। तो मैंने सेट ओपन दिया है इसका नाम। इस चीज़ को कॉपी किया, कॉपी करने के बाद इसे मैं बाहर डिफाइन करूँगा फंक्शन जिसका नाम है सेट ओपन, जिसके अंदर मैं सी लॉक कर देता हूँ कह कि hi my name is Khan. तो जैसे ही आप ये करोगे तो आप देखो जब मैं किसी एक एलिमेंट पे क्लिक करता हूँ देन तभी वो hi my name is Khan. तो आप कहोगे ये तो कुछ मतलब मतलब ही नहीं पड़ता मैसेज का, तो कुछ भी दिखा दो। बट यहाँ देखो सी लॉग दिस करोगे तो होगा क्या कि जब आप देखो zero one three two sorry two two पे क्लिक करूँगा तो सेकंड जो हमारा थर्ड पैनल था वो आया। देखो वन टू थ्री है ना। अब जब मैं फोर्थ पे क्लिक करूँगा तो फोर्थ पैनल आया और उसके साथ साथ मैसेज आया। आई होप आपको ये समझ में आया हो, है ना। तो अभी के लिए कमेंट कर देते हैं। इसका काम क्या है कि ओपन क्लास को ऐड करना है ना। तो मैं क्या करूँगा, this dot class list dot toggle. तो आपको पता हो तो ये सेम काम करता है जैसे हम jQuery में दिस डॉट टूगल करते हैं। टूगल का मतलब होता है एक बार क्लिक करोगे तो ऐड हो जाएगी, दूसरी बार क्लिक करोगे तो रिमूव हो जाएगी। तो देखो कि अभी जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इसकी विड्थ इंक्रीज़ हो रही है, दूसरी बार पे डिक्रीज़ हो रही है। तो अभी यहाँ पर एक मैसेज जो हमारा था इसे अनकमेंट करता हूँ। अब देखो कि सब ये दोनों चीज़ों को मैं एक साथ समझाऊंगा। यहाँ पर आए, यहाँ पर मैं जब किसी एक सेकंड को क्लिक किया तो पहले तो वो प्रिंट हुआ बिकॉज ऑफ दिस के वजह से, देन दूर से मैं माय नेम इज़ खान आया। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा then again second panel select हुआ, देन ये मैसेज प्रिंट हुआ। तो आई होप आपको समझ में आया टूगल का काम क्या होता है। ऐसे ही आप इसमें ऐड कर सकते हो, है ना, ऐसे ही आप रिमूव भी कर सकते हो, बट मैंने टूगल यूज़ किया जो कि हमारे प्रोजेक्ट के लिए सही था। अब आगे बढ़ते हैं। मैं चाहता हूँ कि जब ये ओपन हो जाए देन उसके बाद मेरे जो टेक्स्ट हैं वो ऊपर नीचे से आए, तो उसको कैसे करेंगे? तो भाई बहुत ईजी है, आपने यहाँ तक देखा है, आप यहाँ तक बने रहो तो भाई बहुत बढ़िया बात है, है ना।
तो यहाँ पर इसको थोड़ा डिक्रीज़ कर लेते हैं। अभी के लिए जो ये मैसेज प्रिंट कर रहे हैं कंसोल में, इसे मैं कमेंट कर देता हूँ। देन यहाँ पर आता हूँ, इसमें मैं सी टी आर एल एफ करता हूँ ट्रांजिशन एंड। तो यहाँ पर मैंने एक कमेंट कर रखा था आपको बताने के लिए कि ये क्यों है, है ना। तो अभी के लिए तो इसे थोड़ा इग्नोर करो एंड देन इसे क्रॉस करते हैं सीधा। कंसोल पे आया, इसे मैंने डबल किया, डबल करने के बाद यहाँ पर मैंने कहा ट्रांजिशन एंड, देन उसके बाद सेट ओपन एक्टिव क्लास। तो मैं इसमें क्या करूँगा कि जो सेट ओपन एक्टिव वाली क्लास थी उसे टूगल करवाऊंगा अपने एलिमेंट में। तो अगेन मेरे को एक फंक्शन create करना है, सॉरी फंक्शन जिसके नाम होगा set open toggle and then इसके अंदर मैं आ, क्या कहते हैं सी लॉक कर देता हूँ दिस को, पहले दिस के लिए कि किस पे फायर हो रहा है ये इवेंट। देखो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो पैनल वन दो बार आया। आप पूछोगे यार ये दो बार क्यों आया, लिखा तो हमने एक बार है। तो एक्चुअली में ये इवेंट दो बार फायर हुआ है। वो कैसे पता चलेगा, आप यहाँ ई फाइव लिखो एंड देन यहाँ पर लिखो सी लॉग ई। तो अब देखो कि जब मैं इस पर क्लिक करूँगा देन एक बार तो ये पैनल इसलिए देखो पहले तो सी लॉग दिस हुआ है कि इस पर्टिकुलर इस पे हुआ है, देन पहली जो प्रॉपर्टी है वो है हमारी ट्रांजी फ्लेक्स ग्रो, फ्लेक्स ग्रो की वजह से आया है। देन दूसरी बार जो पैनल कॉल हुआ है ये फंक्शन ये कॉल हुआ है फॉन्ट साइज़ की वजह से, फॉन्ट साइज़ इंक्रीज की वजह से। अब आगे बात करते हैं, इन दोनों को अभी मैं कमेंट कर देता हूँ एंड देन यहाँ पर आप एक चीज़ समझो जो आपको समझ में आए। C log this dot class list dot toggle and then इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ ओपन एक्टिव, जैसे मैंने ऊपर किया था यहाँ पर। अब आपको समझ में आएगा क्या अंतर रह जाएगा। देखो कि मैं एक बार क्लिक करूँगा देन एक बार तो आ रहा है ट्रू एंड दूसरी बार आ रहा है फॉल्स। ये क्यों हुआ? सिंपल सी बात है, आप ये कहिए ट्रू और फॉल्स तो कुछ तो अंतर हुआ ही नहीं, ये तो पहले भी ऐसे ही था। अब यहाँ पर देखो आप सी लॉक करो एंड देन यहाँ पर लिखो E dot property name, P R O P R T Y and then space name and then यहाँ पर देखो जब क्लिक करोगे देन एक बार तो आ रहा है हमारा फ्लैक्स ग्रो के लिए एंड दूसरी बार आ रहा है फ्लैक्स साइज के लिए। अब इस चीज़ को भी कमेंट करोगे तो आपको पता चलेगा। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ देन पहली बार जो ट्रू होता है वो होता है हमारे फ्लैक्स ग्रो के लिए, देन जो फॉल्स होता है वो होता है हमारे फॉन्ट साइज़ के लिए, ठीक है। तो ये थे दो ट्रांजिशन। इसलिए आप जो इसे ऐसे ही डायरेक्ट करना चाहते हो कि भाई ऐसे काम करता है, नहीं करेगा भाई, ठीक है। फॉल्स के वजह से वो रुक जा रहा है और यही इसका मेजर ड्रॉबैक है। अब आप ध्यान दो, ये मैंने कमेंट क्यों कर रखा था बीच में अपने css में कि मैंने बोल रखा है कि जो आप क्रोम यूज़ कर रहे हो तो आप प्रॉपर्टी नेम फ्लैक्स ग्रो पाओगे, बट जो आप सफारी यूज़ कर रहे हो तो आपको फ्लैक्स मिलेगा। बट अब दिक्कत क्या आती है कि मैं तभी ट्रिगर करना चाहता हूँ जब फ्लैक्स ग्रो वाली प्रॉपर्टी हो, बिकॉज फॉन्ट साइज पे कुछ नहीं चाहता मैं। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ if E dot property P R O P A R T Y property name equal to क्या हो कि इसकी जो आने वाला इक्वल टू भी कर सकते हो या फिर ऐसे कर सकते हो includes I includes क्या हो, इंक्लूड हो हमारा फ्लैक्स, देन ये चीज़ चलनी चाहिए। तो आपको पता है सिंगल लाइन स्टेटमेंट लिख रहा हूँ तो पैरेंथेसिस की ज़रूरत नहीं है। एंड देन इसमें लिखा hi my name is Khan, तो जैसे मैंने यहाँ लिखा तो जब आप इस पर क्लिक करोगे देन ये देखो मैसेज तभी प्रिंट हो रहा है जब फ्लेक्स ग्रो वाली प्रॉपर्टी है। अदरवाइज आप इस चीज़ को डबल करो, डबल करने के बाद यहाँ पर आप लिख दो फॉन्ट साइज़ वाली, है ना, तो आप देखो कि जब आप क्लिक करोगे तो सिर्फ ये जो चीज़ है ये हमारा आ, क्या कहता है फॉन्ट साइज़ वाली प्रॉपर्टी तो है ही उसमें, है ना, बट उसकी जो वैल्यू जो रिटर्न हो रही है बाद में वो फॉल्स है, तो इस चीज़ को हम ट्रिगर नहीं करवा सकते। बट हम चाहते हैं जब हमारा फ्लैक्स हो, तो अभी मैं क्रोम पे हूँ तो उस पर क्या आ रहा था, प्रॉपर्टी नेम एक बार प्रिंट करके देख लेते हैं क्या है। जब आप क्लिक करो तो यहाँ पर आ रहा है फ्लैक्स ग्रो, तो इस चीज़ को कॉपी किया। जो आप सफारी यूज़ कर रहे हो तो फ्लैक्स ही यूज़ करना, मैं यहाँ फ्लैक्स ग्रो यूज़ कर रहा हूँ। देन अब इस मैसेज को अनकमेंट कमेंट कर दिया मतलब एक तरह से। एंड देन यहाँ पर मैं एक प्रॉपर्टी लिखता हूँ this dot class list dot toggle dot, इसके अंदर मैं जो अपेंड करना चाहता हूँ ओपन एक्टिव क्लास करना चाहता हूँ। अब देखो जो हमारा फाइनल आउटपुट, जब मैं क्लिक कर रहा हूँ देन देखो flex grow flex size and then transform दो बार हुआ है हमारा, ठीक है, कोई बात नहीं। अब ये फाइनल आउटपुट create हो चुका है जो हमें प्रोडक्ट डिज़ायर चाहिए था। जब आप किसी एलिमेंट पे क्लिक करते हो देन उसके बाद वो मैसेज आता है। आई होप मैंने जितना डीप समझा सकता था समझाया है, जो आपको अभी भी समझ नहीं आया देन प्लीज़ आप एक बार JavaScript के थोड़े बहुत बेसिक पढ़ के देख लो या फिर आप डॉक्यूमेंट्री रीड आउट करो। जो आपको इस वीडियो से कुछ भी जानने को अच्छा लगा हो then please like this video and I will see you in the next video and that's what pretty much in from my side. Thanks for watching this video, thank you.